Life में positivity से ज़्यादा negativity हमें attract करती है negativity और negative thoughts की वज़े से life में जो problems बढ़ती जाती है उनसे हम बहुत ज़्यादा परेशान हो जाते हैं लेकिन सोचने की बात ये है कि ये negativity हमारी life में बढ़ाता कौन है जाहिर सी बात है हम खुद हम ही इसे बढ़ा रहे हैं तो कम भी हम ही कर सकते हैं और पूरी तरीकी से इसे life से हटा भी सकते हैं बस कुछ छोड़ी छोड़ी बातों का ध्यान हमें रखने की ज़रूरत है सबसे important अपने उपर trust करें अपने intuitions को follow करें और खुद को समझें कभी भी ना बोलने से ना डरें और जैसा आप feel करते हैं या जो आप चाहते हैं वैसा ही exactly दूसरों के सामने बोलने की कोशिश करें हर वक्त लोगों पर depend रहना बंद कर दीजिए और कोई काम अगर आपको सही नहीं लग रहा है तो उसे मत कीजिए अपने लिए कभी भी कुछ भी गलत ना बुले मजाक में भी नहीं कभी भी अपने goals और dreams से give up ना करें बहुत बार कोशिश करने पर भी अगर आप अपने goals को achieve नहीं कर पाते हैं फिर भी बार-बार कोशिश कीजिए अपने लिए kind रहें अपने आपको pamper कीजिए और खुद को माफ करना भी सीखें खुद के mindset और health को समझें अगर कुछ health issues आ रहे हैं और ऐसा लग रहा है कि mind में बार-बार कुछ गलत चल रहा है तो अपने उपर काम करना start कर दें तो इन easy tips को अपना कर आप negativity और problem से धीरे धीरे positivity की तरफ बढ़ते चले जाएंगे और अंत में सब अच्छा होगा और अगर कुछ भी अच्छा ना हो तो मान लीजिए ये अंत नहीं है धन्यवाद